So hi this is Prabhat Ranjan और आज की इस वीडियो review कर रहे होंगे GKCIET Ghani Khan Choudhury Institute of Engineering and Technology की। तो GKCIET हमारे मालदा वेस्ट बंगाल में स्थित एक गवर्नमेंट engineering college है, जिसकी स्थापना 2010 में हुई थी। और बात कर लें एनआईआरएफ रैंकिंग की, तो अभी तक इन्हें कोई भी एनआईआरएफ रैंकिंग प्राप्त नहीं है। हर college review वीडियो आज की इस वीडियो में भी सबसे पहले इंटरनेट पर जितना भी डेटा अवेलेबल है like placements, admission process, cut off, fee structure, बहुत क्विकली डिस्कस करने के बाद आराम से इत्मीनान से college and hostel life discuss कर रहे होंगे। तो स्टार्ट कर ले placement के साथ। तो हमारे पास 2022 का placement डेटा अवेलेबल है, जो कि GKCIET ने एनआईआरएफ के पास सबमिट किया। अब इस एनआईआरएफ डेटा को समझने से पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि हमारे इंस्टीट्यूट की शुरुआत तो 2010 में हुई, लेकिन पहले engineering बैच की शुरुआत 2018 में हुई, जो कि 2022 में पास आउट हुआ। अब हमें यह देखना पड़ेगा कि हमारे पास 2022 का ही placement डेटा है, यानी कि फर्स्ट बैच का placement डेटा है। तो फर्स्ट बैच से हम बहुत कुछ ज्यादा तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी अगर हम बहुत कम एक्सपेक्टेशन रखें उस हिसाब से भी उतना कुछ खास placement स्टैटिस्टिक्स नहीं है हमारे पास। लाइक एनआईआरएफ डेटा के हिसाब से 2022 में 48 स्टूडेंट्स ने बीटेक से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, जिसमें सिर्फ और सिर्फ 12 स्टूडेंट्स को placement मिली थी, जो कि placement परसेंटेज 25% बन जाता है। इसी के साथ बात कर ले मीडियन सैलरी की, तो 2.4 एलपीए का मीडियन सैलरी है, जो कि बहुत कुछ इंप्रेसिव नहीं है, काफी स्टूडेंट्स नाखुश होने वाले हैं। लेकिन आज के डेट में स्टूडेंट्स बता रहे हैं कि अब धीरे-धीरे आपके placement स्टैटिस्टिक्स सुधरते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि 2022 के बाद 2023 का placement हो चुका है, जो कि हमारे पास अभी ऑफिशियल डेटा अवेलेबल नहीं है, और 2024 बैच का भी placement चल रहा होगा। तो स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि placement स्टैटिस्टिक्स काफी तेजी से इंप्रूव हुए हैं। फिर वहीं कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि 3.5 एलपीए के आसपास का एवरेज पैकेज चल रहा है। तो हमें ये कुछ बातें भी ध्यान में रखनी पड़ेंगी कि लाइक आपका 2022 में मीडियन आपका सैलरी 2.4 एलपीए था, तो अचानक से 5 एलपीए, 6 एलपीए, 7, 8 एलपीए नहीं हो जाएगा, धीरे-धीरे चीजें इंप्रूव होती हैं। बात कर ले admission प्रोसेस की, तो दो प्रकार के आपको admission प्रोसेस देखने को मिल रहे होंगे। पहला 50% सीट्स आपके डब्ल्यूबीजेई के लिए है और दूसरा 50% सीट्स jee mains के लिए। इस 50% सीट्स के लिए आप डब्ल्यूबीजेई का एग्जाम दे रहे होंगे और फिर डब्ल्यूबीजेई काउंसलिंग में आपको कॉलेजेस और ब्रांचेस अलॉट हो रहे होंगे। इस 50% सीट के लिए आप jee mains का एग्जाम दे रहे होंगे और jee mains में जो भी रैंक बनेगा उसके बेसिस पर JoSAA CSAB काउंसलिंग में आपको कॉलेजेस और ब्रांचेस अलॉट हो रहे होंगे। अब ये 50% सीट्स आपके फुल्ली वेस्ट बंगाल कैंडिडेट्स के लिए है, लेकिन ये 50% सीट्स आपके फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। इस 50% का और आप हाफ करिए तो वो आपके West Bengal and north eastern candidates के लिए है, और अदर 50% मतलब इस 50 का दूसरा 50% आपके बाकी सारे अदर स्टेट कैंडिडेट्स के लिए, यानी कि आपके तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहला यहाँ 50%, फिर 25% और 25%। बात कर ले cutoff की, तो हमारे पास JoSAA 2023 round 6 general student gender neutral category cut off का स्क्रीनशॉट लगा हुआ है। Like computer science engineering close हुआ था होम स्टेट में one lakh twenty two thousand six hundred forty eight rank पर, और वहीं अदर स्टेट में हमें काफी तगड़ा कंपटीशन देखने को मिलता है in comparison to home state. Other state में आपका कंप्यूटर साइंस क्लोज हुआ था 49,628 रैंक पर।
बाकी सारे ब्रांचेस की आप देख पा रहे हो, लेकिन अब अगर आपको हर ईयर, हर राउंड, हर कैटेगरी cutoff चाहिए तो आप JOSAA के वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। बात कर ले fee स्ट्रक्चर की, तो हमारे सामने detailed institute fee, tuition and other fee के आपके इधर स्क्रीनशॉट लगे हुए हैं और इधर आपके hostel एंड mess के स्क्रीनशॉट लगे हुए हैं। तो अगर आप एक हॉस्टलर स्टूडेंट हो, hostel ले रहे हो, तो आपका चार साल का BTech fee, hostel, mess, institute, tuition सब कुछ मिलाकर तीन लाख के आसपास लगने वाला है। वहीं अगर आप नन हॉस्टलर हो, hostel mess नहीं लेते हो, तो सिर्फ ये वाले fee लगाकर आपके चार साल का बीटेक fee एक लाख तीस हजार के आसपास लगने वाला है। तो फाइनली हम पहुंचते अपने college and hostel life most awaited topic के ऊपर। तो सबसे पहले इसी पॉइंट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा कि हमारा GKCIET Malda में 101 एकड़ campus एरिया में स्थित है। अगर इसकी लोकेशन की बात कर लें तो मालदा रेलवे स्टेशन से 10 किलोमीटर दूर है और नेशनल हाईवे 34 से 0.7 किलोमीटर दूर। इसी के साथ बताया जाता है कि मालदा आपका हेडक्वार्टर है मालदा रेलवे डिवीजन का, जो कि वेल कनेक्टेड है different parts of the country by train. Near by airport में आपको बागडोगरा सिलीगुड़ी देखने को मिल जाएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट कोलकाता देखने को मिल जाएगा और multiple train ply between Malda Siliguri and Kolkata Malda throughout the day. तो आपका कनेक्टिविटी का ऐसा कोई इशू नहीं हो रहा होगा। लेकिन इसी के साथ अगर हम बात कर ले आपके कुछ facilities की, तो facilities में आपको major facilities for the students जो देखने को मिल रही हैं, कॉमन रूम या फिर जिम खाना, सेपरेट facilities है गर्ल्स एंड बॉयज के लिए, जिसके अंदर आपको जिम इक्विपमेंट देखने को मिलेगा, carrom board, chess and other recreation units, आपको canteen facility, playground, institute है seminar and smart classrooms, sufficient laboratories for each of the departments, a big workshop and other related facilities. Health care facility भी अवेलेबल है, including health insurance to every student. इसी के साथ फिटनेस क्लब है, एक भारत श्रेष्ठ भारत क्लब है, fine arts club, dance and drama club, robotics club, photography club, space club, elocution and debating club. बात कर ले अगर hostel की, तो गर्ल्स एंड बॉयज का सेपरेट hostel फैसिलिटी बताया गया विद टू या फिर थ्री सीटर रूम्स। अब एग्जैक्टली स्टूडेंट्स ने नहीं बता रखा है या फिर ऑफिशियल डेटा भी अवेलेबल नहीं है कि टू सीटर रूम है या फिर थ्री सीटर रूम है, बट कम से कम सिंगल सीटर रूम्स नहीं मिल रहे होंगे, तो फुल प्राइवेसी मिल रहा होगा। ऐसी सारी चीजें दिमाग से निकाल दीजिए, यानी कि शेयर्ड बेसिस पे ही रूम हम यूज कर रहे होंगे, या तो टू सीटर या फिर थ्री सीटर। अब एग्जैक्टली कैसा hostel फैसिलिटी है, क्या सारी चीजें हैं, जो भी स्टूडेंट्स GKCIET से इस वीडियो को देख रहे हो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। बट फिर भी hostel से काफी स्टूडेंट्स संतुष्ट नजर आए हैं। बताया जा रहा है स्पेसियस रूम है, क्लीनलीनेस भी बढ़िया है, mess का खाना भी कुछ स्टूडेंट्स ठीक बता रहे हैं तो कुछ स्टूडेंट्स खराब बता रहे हैं, यानी कि बढ़िया से खराब के बीच का हम यहाँ सिचुएशन लेकर चल रहे होंगे। बट फिर भी बताया जा रहा है कि mess की फैसिलिटी धीरे धीरे इंप्रूव हुई है, लेकिन हम और इंप्रूवमेंट की अभी उम्मीद कर रहे हैं, ऐसा स्टूडेंट्स की तरफ से बताया जा रहा है। इसी के साथ अगर अब हम कुछ स्टूडेंट्स के ही review पढ़ लें तो हमारे पास कुछ ऑनलाइन रिव्यूज अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स के, जिसमें सबसे पहले अगर review की बात कर लें तो wifi is available throughout the campus, पूरे campus में आपको वाईफाई देखने को मिल जाएगी। Our classrooms are clean and huge, classroom का भी साइज काफी बड़ा बताया गया है और साफ सफाई तो आपके क्लासरूम में हो गया या फिर आपके hostel में हर जगह बताई जा रही है।
Study tables and chairs are available in classrooms, library is excellent, hostel is clean and huge, the quality of food in the canteen is good. तो मतलब बहुत सारी कुछ ऐसी बढ़ चढ़ के बातें नहीं जिसके ऊपर हम हाईलाइट करें, बेसिक बेसिक चीजें हैं। चलिए अगर दूसरे review की तरफ बढ़ जाएं तो a huge playground is available for cricket and football. तो स्टूडेंट्स ने usually badminton courts, cricket, football, यही सारे बेसिक बेसिक स्पोर्ट्स फैसिलिटी बता रखे हैं। बहुत ज्यादा ऐसा कुछ बढ़ चढ़ कर नहीं कि आपको हर छोटे से बड़े स्पोर्ट्स फैसिलिटी देखने को मिल रहे होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इसी के बाद बताया गया बहुत सारे इंडोर गेम्स भी अवेलेबल हैं, hostel facilities भी बढ़िया हैं, बट एग्जैक्ट आपके क्या स्पोर्ट्स फैसिलिटी है, जो भी स्टूडेंट आज के इस वीडियो को देख रहे हैं GKCIET से कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें, चाहे वो स्पोर्ट्स फैसिलिटी हो, आपके कैंटीन, कैफेटेरिया हो, खाने का क्वालिटी कैसा है, hostel फैसिलिटी कैसा है, आपके पढ़ाई, फैकल्टी, किस प्रकार की चीजें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। चाहे आपके placement का सिनेरियो ही क्यों ना हो, जो भी आपके पास डेटा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। अगर इसी के साथ हम अपने थर्ड review की बात कर लें तो बताया जा रहा है कि नेगेटिव पॉइंट इस college का एक ही है कि बहुत ज्यादा वाईफाई नहीं दिया गया स्टूडेंट्स के लिए, एक्सेप्ट आप कुछ कैंटीन में वाईफाई देख पा रहे होंगे। The library is pretty good and hostels are very nice. तो अगेन लाइब्रेरी और हॉस्टल्स की तारीफ हो रही है। It has two buildings and are hygienic. Management of the hostels are pretty good. बार बार वही है, हॉस्टल्स की लोग तारीफ कर रहे हैं। तो स्टूडेंट के ऑनलाइन review में हम ये देख पा रहे हैं कि बहुत कुछ ज्यादा चीजें नहीं है campus में जिसे बढ़ चढ़कर कुछ ज्यादा हाईलाइट किया जाए, लेकिन अगर हमें कंक्लूजन निकालने की कोशिश करें तो ओवरऑल facilities आपको वही बेसिक facilities देखने को मिल रही होंगी जो कि किसी भी एक बढ़िया engineering college में आपको देखने को मिले। ऑफकोर्स यहाँ आप आईआईटी एनआईटी से कंपेयर नहीं कर रहे होंगे क्योंकि वहां facilities की भरमार होती है। बट अब अगर हम बात कर ले आगे कि आपको किस प्रकार के और इवेंट्स मिल रहे होंगे, तो यहां पर आपको तीन बड़े-बड़े एनुअल इवेंट्स देखने को मिल रहे होंगे। तीन एनुअल फेस्ट हैं। सबसे पहले आपका technical fest, cultural fest, sports meet. तो आपको ये सारी चीजें काफी ज्यादा देखने को मिल रही होंगी और क्लब्स भी काफी अच्छे खासे बताए गए हैं। तो आपका स्टूडेंट एक्टिविटी हो गया, इवेंट फेस्ट, ये सारी चीजें प्रॉपर देखने को मिल रही होंगी। और बार-बार बोल रहा हूं, हर चीज बढ़िया है, चाहे वो आपका infrastructure हो, facilities हो, इवेंट हो, फेस्ट हो, क्लब्स हो, सब कुछ बढ़िया है। लेकिन अगर आप आईआईटी एनआईटी के लेवल पे कंपेयर करोगे तो फिर निराश रहने वाले हो, क्योंकि देखिए आईआईटी एनआईटी के पास फंडिंग की कमी नहीं होती है, तो वो खुलकर पैसे खर्चे करते हैं और स्टूडेंट्स को बढ़िया से बढ़िया फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। हालांकि हमारा GKCIET भी एक gfti है जहां गवर्नमेंट की तरफ से फंड्स मिल रहे होते हैं, बट आईआईटी एनआईटी के लेवल पर नहीं मिल रहे होते हैं। तो यही सारी चीजें कि अपने लीग के इंस्टीट्यूट्स में आपको काफी अच्छा खासा फैसिलिटी प्रोवाइड कर देता है और उम्मीद करते हैं कि आगे आने वाले समय में placements भी काफी बढ़िया होंगे, तो एक बढ़िया ओवरऑल college निकलकर सामने आ रहा होगा। वरना हॉस्टल्स की तो स्टूडेंट्स कुछ खासा तारीफ कर ही रहे, जहां आपको स्पेसियस रूम्स, क्लीनलीनेस सब कुछ देखने को मिल रहा होगा।
अब एग्जैक्टली जो भी स्टूडेंट GKCIET से इस वीडियो को देख रहे हो, आपका अभी तक का पॉजिटिव या नेगेटिव एक्सपीरियंस, जो भी college का एक्सपीरियंस रहा हो, अपने college को लेकर जो भी ओपिनियन हो, मेरे कुछ पॉइंट से इस वीडियो में सहमत या असहमत हो, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। आज के डेट में जो लेटेस्ट placement डिटेल्स चल रहे हैं, जो भी facilities हैं, campus लाइफ कैसा है, ये सारी चीजें कमेंट सेक्शन में जरूर से जरूर बताएं। और जो भी स्टूडेंट किसी दूसरे engineering college से इस वीडियो को देख रहे हो, अगर आपके engineering college का वीडियो अभी तक हमारे चैनल पर अवेलेबल नहीं है तो आपको डिस्क्रिप्शन में Google Form देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपके college से रिलेटेड हर छोटे से बड़े सवाल पूछ रखे गए हैं। तो ईमानदारी से, जिम्मेदारी से उस Google Form को फिल करिए ताकि आपके college का हर छोटा से बड़ा डिटेल हमारे पास अवेलेबल हो और आपके college का review वीडियो जल्द से जल्द बना सकूं। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोलकर करिएगा और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। So thank you for watching this video. Goodbye, nice to wish you all the best for future. Enjoy journey.